बिस्मिल्लाही रह्माने रहीम, असलाम अलेकुम, उमीद करता हूँ आप सब लोग अपने अपने गड़ों में हैर यसे होगे, आज की इस वीडियो में हम एक नई अप्रोच देखेंगे, स्वार्टिंग अल्गोरिद्म के लिए, लीनियर टाइम स्वार्टिंग अल्गोरि इसे पहले हमने बबल साइट, इंजर्शन साइट और स्लेक्शन साइट भी देखी थी, तो यह सारी सार्टिंग अल्गोरिदम है लेकिन इनकी जो नेचर है वो डिफरेंट है, इसे तरह आज हम जो देखेंगे इसमें दो अल्गोरिदम है, काउंटिंग साट और राडिक स यह दोनों जो है, लिनियर टाइम पर चलते हैं, लिनियर टाइम का मतलब है, अभी तक हम इतने भी अल्गोरिदम देखें हैं इसे पहले, उनमें सबसे बेस्ट जो टाइम कंपलेक्स्टी आई है वो, मज साट की आई है, जो के, बीगो अफ एन लॉग न की फार्म में आई फार्म में आई थी, तो एन स्केयर ज्यादा है, जो है न, यह न, लॉग न से, तो हमने जो मिनिम अब तक देखी है, अभी यह साट की है, अट लॉग न, वर्स केस, बेस्ट केस और एबरीज के स्थीनों के लिए, तो इस वीडियो में हम, जो है न, लीनियर टाइम साटिं इसको linear time करते हैं तो यह n log n से भी काम होती है ठीक है तो यह लिखाव है कि they are the sorting algorithm that run faster than n log n ठीक है इस से भी fast इनका time होता है लेकिन इनके लिए इनकी जो जैना कुछ restrictions होती है इनका मतलब जो input array होती है उनमें कुछ restrictions होती है कि data इसी तरह का ना चाहिए इस तरह का अभी हम देखते हैं आगे ठीक है तो इनकी complexity आएगी big of n की form में इसमें basically तीन algorithm है counting sort radic sort and bucket sort आज हम इस वीडियो में इन दोनों को cover करेंगे counting sort और radic sort को counting sort एक अच्छा इसमें अब इससे पहले हमने जितने भी algorithm देखे हैं वह सारे comparison based है मतलब comparison होता है दो elements के दुर में अगर तो condition fulfill होती है तो swapping हो जाती है इस तरह से जिस तरह भी logic हर algorithm की बनी होती है तो वह comparison based algorithm थे लेकिन यह वाले जो है linear time पर चलते हैं जैसे counting sort और bucket sort है यह non comparison sorting algorithm है ठीक है non comparison का मतलब है कि इन में comparison नहीं होगा किसी हो तरह से इन में logic लगी है वह भी हम देखते हैं algorithm को जब discuss करेंगे तो ठीक है इनको कहते हैं non comparison algorithms के इन में comparison नहीं करोगे जैसे वह की condition लगी होती है ना इस जो भी आगे इस वान इस लेस्ट इस वान इस तो इस तरह की हाँ पर नहीं लगी होगी इसमें हम किस तरह से सौर्ट करेंगे एरे को हमार पास की वैलियों होगी की अलिमेंट इसे हम करेंगे उसको यूज करके हम सौर्टिंग करेंगे ठीक है की वैलियू हमारे पास होगी हम एरे में सभी फान्ट आट करते हैं जो अरे का maximum number होता है हृइ है तो जैसे कि हमाए पस यह का रहिess निबर कीं के फाइब तो हमारी यह उसका अब करेंगे लोगा हम के मैं उसमें को कर इसको को अ रखेंगें इसका साइज इतना बनेगी अब इसमें जो restriction होई है कि counting शाट गनाट भी अप्लाइड आफ लोटिंग वाल्यूस ठीक है यह सिर्फ इंटिजर वाल्यूस के लिए अप्लाई होती है काम करती है फ्लोटिंग नंबर्स के लिए यह काम नहीं करती तो यह इसकी एक restriction है ठीक है तो इसमें हम यूज करेंगे इस अल्गरोथम में a b and c a हमारे पास इन्पूट आ रहे होगी जिसको हमने सॉर्ट करना है भी हमारे पास एक आरे होगी जिसमें हम सॉर्टिंग नंबर जो है ना लेके आएंगे सॉर्ट करने के बाद इसमें से होंगे नंबर इसके बाद एक टेप्रेरी यूज करेंगे जिसका साइज होगा जिरो से के तक यह और रिकास आज दो फइसमें तक जितने नबड़ा फईलिमेंस हैं जैसे हां पर सामना है एम तो यहांपर ऐर बीका साइज सामना होगा और सी का साइज क्या होगा 5 ठीक है तो भी हमने अग्वेंपल आग हम ने सब्सक्राइब तरिये हमारे पास कि हमने से डिक की है मैं घंड कर लेक्स इसके पास ट्राइक में हम ने क्या करना है काउंट दान अब आफ इस्टेंट आलिमेंट्स फॉं इन पूट एरे एंड से इस ट्राइप में प्रेसिकली हम क्या करेंगे हर नंबर को हम देखेंगे कि वह कितनी दफा आया इंपूट आरे में जिरो गफ लेके आगे देखेंगे कि 0 कितनी दफाया है एरे में फिर 1 कितनी दफाया है दू कितनी दफाया है ठीक है तो यह हम स्टाइकं स्टाप में यह जिसमें हमने नंबर सौट करके रखने है उस एरे में हमने actual position find out करनी है हर element की ठीक है by adding the current and the previous element in the array CE ठीक है यह भी हम एक example देखते हैं try run करके तो फिर आपको इस चीज़ का idea होगा ठीक है तो फिर स्टाप में हमने करना है BE array जो के हमारे पास output array है उस को उसकी उस एरे में actual position हमने find करनी है हर element की वो कहां पर लाई करेगा कैसे करनी है c array को current position और previous element को add करके उसके बाद place the elements in the sorted order in array b by using the array a and array c 4 step में हमने 3rd step में position find out हो जाएगी 4 step में हमने करना है उनको place कर देना है उनकी actual position पर ठीक है finally हमने क्या करना है आरी step में हमने बी आरे जो हमारे पास आ गई है sorted order में उसको हमने copy कर देना है ए में ठीक है हमने दुबारा जो input array थी जिसको हमने sort करना था वो हमारे पास sort होके b में आगे हम हमने b को copy कर लेना है एक अंदर simple एक loop लगा आके far का तो वो copy कर देंगे हम ठीक है तो यह algorithm है counting sort का जिसमें input array अभी हमारे पास sorted array होगी और k हमारे पास number of maximum element होगा जो के input array में maximum element होगा तो हमने लट कर दिये temporary array जीरो से के ठीक है अब यह पहले स्टाप में हमने क्या कहा था कि हमने c array को 0 से initialize कर देना सारे elements को 0 से initialize कर देना तो loop लगा दिया हमने 0 से लेके k तक ठीक है इस array को हमने sub को 00 sign कर दिया पहला step था second step में हमने क्या करना था count करने थे हमने कि कितने array में 0 कितने हैं 1 कितने हैं 2 कितने हैं इस तरह ठीक है तो यह वाला step यह काम कर रहा है ठीक है मैं आपको अगली example से दिखाता हूं फिर आपको algorithm पर लेकर आता हूं फिर आपको idea होगा अब जैसे ही हमारे पासे input array है ठीक है यह सारी input array इसका size I think 17 है एक दो तीन चाहर पांच छे साथ नाओ दस ग्यारा बारा तेरा चोज़ा पंदरा सोला सत्रह 17 size array है अब इसमें maximum element हमारे पास के है 9 तो के हमारे पास आजेगा 9 ठीक है create a temporary array c of size k plus 1 ठीक है यह फैला step है कि हमने c array एक temporary array बना लिया 10 size की ठीक है maximum element के 9 है ना तो 0 से लेकर 9 तक इसमें elements होंगे ठीक है तो 0 से 9 तक कितने बनेगे 10 बनेगा size तो 10 size की array आपने बना ले नहीं है ठीक है 10 size का मतलब है कि उसमें 0 भी add होगा न क्यूंकि इसमें 0 भी आया होगा 0 element भी है तो 0 भी हमने count करना है तो 0 से लेकर 9 तक की array बनेगी indexing 0 से लेकर 9 तक होगी लेकिन elements उसमें 10 नहीं होगे तो 10 नहीं होगा लेकिन indexing 0 से 9 तक होगी ठीक है यह पहला step होगी अब second step में क्या करना है हमने count करना है कि कितने 0 आया है कितने 1 आया है कितने इस तरह से ठीक है तो यह c array हमने बना ली एक दो 3,4,5,6,7,8,9,10 ठीक है 10 size की array बना ली 0 से लेकर 9 तक अब इस array में हमने count किया 0 कितने दफ़ाया है एक 2,3 3 दफ़ा 0 आया है तो हमने यहा पे 0 इंडेक्स पर 3 लिख दिया ठीक है अब वर आफ ko आफ हमने देखना 1 कितने दफ़ाइब है एक दो lay दो दो लो यह पन फोटा खांए है फिर फाइव को देखना फाइव कितनी तफाया है फाइव यहां पर कोई भी नहीं है ठीक है इसी तरह हर इंडेक्स पर हमने देखना कि कितनी तफाया है वह वह वाला उसको सब्सक्राइब अधृ करता है ठीक है चम्राइग और Hee में सब्सक्राइब करताओ रहा है कि कैसा है 혹 Sharroni ជक ऐगे का ना है मैंकिन पूसिजटन फाइड इंडेक्स अधवरी सताया कन दो फेक्सक्राइब अब C array पर loop लगेगा क्योंकि हमने C array को C array में से current position और previous position अड़ करनी है तो यह current position plus previous position i-1 को add करके current position में save कर रहा है तो यह third step वाला loop है जो के C array पर लगा हुआ है ठीक है इस array पर loop लगेगा अब क्या करेगा इधर से start होगा loop 1 से start हो रहा है ठीक है 1 का मतलब है कि 1 index से start होगा इधर से इसको add करेगा और previous को add करेगा इन दोनों को add करके यहां पर save कर देगा ठीक है इस पर पहले वाले index पर एज़िटीज आ जेगा 3 फिर इन दोनों को add करेगा 6 आ जेगा ठीक है अब ये array अपडेट होगा है अब इस वाले को और previous को 10 प्लस 0 10 प्रेंट को प्रिवेस को आड़ करेगा 10 प्लस 1 11 फिर इसको आड़ करेगा 11 प्लस 1 12 फिर 12 प्लस 0 12 फिर 12 प्लस 4 14 14 प्लस 1 15 15 15 फ्लस 2 17 थीक तो यह विजीकली क्या कर रहा है actual position फांडिक यह अब एक्चल पिजिशन आगया है यह जो यह वली है update area a car a यह एक्चल पिजिशेन आई हार रे कीक्चल पिजिशन आगयी है यह जो अब हमने क्या करना है इन प्लेस कर दिया है अब इनको हमने प्लेस कर देना है ठीक है तो यह फोस्ट्रप में हमने इनको प्लेस कर दिया ठीक है फोस्टप हम देखते हैं फोस्टप में ये काम हो रहा है इसको पढ़ लेते हैं प्लेस को प्लेस करना है तो उसके लिए यह वाला लूप लगागा फोस्टप पे ले-1 से लेकर जीरो तक ठीक है अब लूप लगागा यह दू बन से स्टार्ट और जीरो तक जा रहा हैं तोफ इन्पूट अर् professionals तक हुंद alup 9 हो जाएगा आगे C लिखाव है बलब C array में से 9 index पर देखो क्या है तो C array में हमारे पास ही है 9 index पर क्या है 17 ठीक है 17 को क्या करे 17 को minus कर दे 17 को एक decrement कर दे 16 हो जाएगा 16 अब कहां पर save कर दे C F 9 में ठीक है तो 16 लोकेशन पर जाके B array में इंक्रिमेंट हो गया यहां पर उसके बाद क्या करें B array में जाके 16 पूजिशन पर A F I को save कर दे ठीक है B array के 16 पूजिशन कौन सी यह वाली तो इस अबरे पर क्या करें A F I को save कर दे तो A F I में क्या था 9 तो 9 यहां पर आजएगा ठीक है फिर लूप में एक decrement होगा इस पूजिशन पर आजएगा लूप फिर यहां पर इस तरह से A F हो जाएगा 15 हो जाएगा A F 15 अब A F 15 पर जाना है आपने CE पर CE की A F 15 पर ठीक है C की C की 15 लोकेशन पर जागे आपने माइनस करना एक तो A F 15 की आएगा A F 15 आएगा हमारे पास 1 आएगा न हमने इंडेक्स में देखना है उसकी एलिमेंट देखना है तो 1 तो CE आएगे की 1 इंडेक्स पर हमने देखना क्या है 1 index पर क्या 6, 6 को minus करें 5 कर दे, ठीक है, और 5 location पर जाए, बी की 5 location पर 5 location बनती है, 0, 1, 2, 3, 4, 5 यह बनती है, तो 5 location पर क्या save कर दे, 1, ठीक है, तो 1 हम पर आ जाएगा, इसी तरह decrement होगा, एक और minus होगा, अब अब I में क्या होगा, 0, अब 0 location पर जाए, C की 0 location पर जाए, क्या 3 है, 3 है, 3 को minus कर दे, 2 कर दे, अब 2 location पर जाके, बी आरे की 2 location पर जाके, 0 को save कर दे, ठीक है, तो इसी तरह यह loop चलेगा, basically, यह थोड़ा complex इसलिए है, क्योंकि इसमें, 3 हो यूज़ कर रहा हो, सबसे पहले, input आरे में देख रहा है, कि element क्या है, उस element को लेके जाता है, वो इस index पर देखता है कौन सा element है, फिर उस element के decrement करता है, decrement करने के बाद जो element बनता है, फिर वो element, gathered to, B array की index में लेके जाता है, फिर उस index प जाके, save कर देता है, जो भी element होता है एक अदर, ठीक है, तो यह इस तरह से काम हो रहा है, सबसे पहले एलिमेंट को सी एरे की इंडेक्सिंग पर जाकर उसको माइनस करता है और फिर माइनस करने के बाद वह बी का इंडेक्स बना देता है और बी इंडेक्स पर जाकर आफाय को सेव कर रहा है ठीक है तो यह इस तरह से काम हो रहा है तो यह जो फोर स्टेप है इसमें आपकी जो है न वह सॉर्टिंग हो जाएगी यह सॉर्ट फॉर्म में अब ठीक है हमार पस तीन जिरो थे तीन वन थे फोर टू थे तो यह इस तरह से सॉर्ट हो गया है अब 5 step में आपने क्या करना है यह आपके पास इसको आपने कॉपी कर देना है यह यह लूप लगा हुए जिरो से लैंग माइनस वन तक और भी अफ़ा इस इकल टू भी अफ़ाइ बी अरे के अलिमेंट से यह अरे में कॉपी हो जाएंग इसको कहते है उस्को का trabalh कोई रही है क्योंकि इसमें हो कांट करने के बाद वनको फिर करता है हर element की फिर उनको सौटी डाटर में लिख देता है इस तरह ठीक है तो यह आप इसमें बेसिकली इस तरह समझाया नहीं जा सकता स्लाइट में आप इसको हुद प्रैक्टिस करना इस algorithm को लेके अरे बेशक आप छोटी ले लेना थोड़ी चार पांच elements की फिर आपको idea हो इस वीडियो में आपको दिए इस वीडियो में आपको दिखाता हूं आप बेशक उसको प्रैक्टिस कर लेना इस algorithm के लिहाज से ठीक है तो यह इसकी working है इस तरह से उसके पाद इसकी complexity किस तरह से निकलेगी अब जैसे मैंने बताया है यह लीने टाइम में चलता है लीने ट तो यह लूपचलेगा 0 से लेकर कैक तक जो इसका आजएक टाइम के यह चलेगा 0 से लैंट मैंस वन तक तो इसका अजएगा यह सबको एड करेंगे तो टो इसमें आपका यह बन जाएगा और अगर हम तो यह बन जाएगा आपका अन प्लस के ठीक है तो time complexity आ जाएगी order of n plus k ठीक है तो अगर हम k को भी अगर constant consider करें तो आपके पास आ जाएगी big go of n आ जाएगा आपको पास time ठीक है तो अब इसलिए इसको linear time sorting algorithm कहते हैं क्योंकि इसका big go of n की form में time आता है अगर के को हम constant consider करें तब आपका ही आएगा अगर ना consider करें आप तो फिर ऐसे ही आएगा big go of n plus k ठीक है तो के mostly हम इसको constant ही लेते हैं क्योंकि इसका size maximum आपका 9 या 10 नहीं हो सकता क्योंकि जो 0 से लेकर 9 तक ही elements होते हैं decimal में तो इसका size हमेशा 10 होगा के का जो के constant होगा ठीक है उसके बाद second algorithm है यह भी linear time sorting algorithm है रेडिक sort यह इसमें यह pre-req है और ही counting sort इसका pre-req है ठीक है मतलब counting sort इस रेडिक sort algorithm के अंदर यूज होगा as a part इसका ठीक है अभी हम देखते हैं इसको तो is also non comparison sorting algorithm यह भी non comparison sorting algorithm है linear time पर यह भी लाई करता है ठीक है इसमें क्या होगा sorting will be done in d phases अब इसमें digits की farm में हम इसको अब जो है maximum number होगा उतने पास चलेगा यह वाला लूप यह वाला algorithm उतने पास चलेगा ठीक है suppose को यह हमार पास आ रहे है तो यह highest number इसमें से five three zero है तो यह कितने digit का three digit का three digit number है यह तो हमार पास तीन दफा जो है ना चलेगा यह वाला counting chart का जो algorithm है जिसको हम call करेंगे ठीक है तो इसके दो step में सिरफ find the highest सबसे पहले step में हमने करना है find the highest digit in the array and make all the elements d digit number ठीक है हमने के पहले step में क्या करना है कि देखना array में से input array में से highest number कौन से कितना अगर तो 3 digit पहाएं तो बाकी यतने बिजट हैं उनको भी 3 digit number बनाना हम ने ठीक हो सकता है कुछ number कुछ element 1 digit क्यों कुछ element 2 digit क्यों तो हम नहीं सुपको 3 digit का बना दिना अब ही हम натांगे देखते हैं कैसे बनाना एक शैमपल में उसके फांख यह करना is counting उतने दफ़ा हमने counting chart को call कर दिना है simple एक लूप लगा के ठीक है from least significant digit to most significant digit अब least significant digit का क्या मतलब होता है यह जैसे यह 3 digit number है ना तो least significant digit का मतलब है 0 से हमने start करना है पहला लूप 0 से लगेगा फिर 3 पर लगेगा फिर 5 पर लगेगा यह least significant digit होता है यह most significant digit होगा 5 तो हमने start करना है least significant digit से ठीक है तो इसकी example देखते हैं सब्सक्राइब हमार पास यह कह रहे हैं इसमें अब हमार पास कुछ element one digit के हैं कुछ two digit के हैं कुछ three digit के हैं ठीक है तो हमने क्या करना है सबसे पहले देखना हाइस number कौन सा है कितने digit का है तो हाइस नमबर हमार पास six double seven है जो के three digit का है ठीक है तो हमने सबको three digit number बना लेना है ठीक है इससे पहले यह one digit है इसको three digit बनाने के लिए दो दूब लगा देंगे यह two digit है इसको three digit बनाने के लिए one zero लगा देंगे तो इस सबसे हमने सबको three digit number बना लिया इसके पार second step में क्या करना है गृव में काल करना हमने काल करना हमने तीन दफा काल करना क्योंकि हमारे पास three digit number है सारे ठीक है तो least significant से हमने स्टार्ट करना है ठीक है तो ली सिगनिफिकांट का मतलब है जैसे मैंने पहले बताया कि राइट साइट पर जो डिजिट होगा उदर से स्टार्ट करना है ठीक है तो राइट साइट पर हमारे पास अब देखना है सौर्ट करना ना बेसिकली तो कंटिंग सार्ट करने के बाद क्या होगा सॉर्टिंग आडर में आ जाएंगे लीज चीपने डिजिट के हवाले से हम देखें इसको तो इन में तरह से काम नमबर है जीरो है ठीक है कि हमने को पहले दो डिजेट को नहीं देखना इन को भी निदेखना इनको भी नीदेखना फेले सिर्फ तरीजिट को देखना तो तीजिट में 0 वाला कौन सा यह तो फाइव 30 जिरू आजएगा पहले नूमबर फे उसके बाद zero आ रहा है फिर दुबारा से जिरो नाइन जिरो आजेगा उसके लावा कोई जिरो है तो आएगा नहीं है तो ठीक है नहीं आएगा अब वन को देखना है वन है कोई 3-least significant digit में तो 1 ये वाला है 2-3-1 आजेगा ये भी है 1 0-1-1 आजेगा ठीक है उसके बाद 1 और और कोई नहीं है फिर 2 वाला देखना ये 2 वाला है 4-3-0 यहां पर आजेगा 2 वाला और कोई नहीं है ठीक है 3 वाला भी कोई नहीं है फोर वाला भी कोई नहीं है फाइफ वाला यह फाइफ वाला है ठीक है तो जिरो फोर फाइब आ जाएगा यहां पर ठीक है उसके पाल सिक्स वाला भी कोई नहीं है तो उसके पाल नहीं कोई फिर्स पाल स्थात ठीक है चाएफ लाला लाइकी फिर में हैं तो इसको बहुंछे आगेएदा जो बाद में आएगा उसको बाद में लिखेंगे ठीक है उसके बाद 9 वाला एगी है तो 1-1-9-9 आजएगा ठीक है तो यह भी फर्स्ट पास हुआ है जिसमें आपने लीस सिकनिफिकन डिजट को देखा है ठीक है अब सेकिंड पास में हम सेकंड डिजट को देखेंगे अब स्थारी को हम इंद रांसरे हो लेकर वाला तो यह जिरू वाला ठीक है इसको फिलेएगे उसके लिए जिरू वाला पर इसी तरह 1-1 वाला एक यहा राजाएगा उसके लाप कोmacर ने सिजोट करना वांच्ए यह जिए पुड कोई सय हैंगा है 3 को शीक है उसी तरह यह सारा पृटिंग सार्थ का लोग अब साकंड डिजिट के लिए तो यह बंजाएगी तो फितरह थर्ड पास में दूबरा से अब तीसरे डिजिट के लिए काल होगी काम्टिंगस अब इस एरे पहोगी जो कि अप्डेट लेगा ठीक है तो दुबरा र का लोगी 38 के लिए ठीक है तो फिर थर्ड पास के पास आपका जो एरिया वो सॉर्टिड हो जाएगी ठीक है तो यह आप देख सकते हैं हाँ पर आपकी एरिया सॉर्टिड है 8 11 45 88 91 99 23 143 25 30 67 ठीक है तो इसका जो अल्गरिदम है वो सिंपल है इतना कंप्लेक्स नहीं है अल्गरिदम है इंपूट अरे डी हमारे पास नमबर आफ मैक्सिमम डिजिट है जो के जितने दफ़ा हमने काउंटिंग सॉर्ट कॉल करनी है तो सिंपल वान से लेकर दिए तक लूप लगावा और इसके अंदर काउंटिंग सॉर्ट का अल्गरिदम जो हमने भी पीछे देख है वह कॉल हो जाएगा ठीक है कितनी आपके मैक्सिमम डिजिट नमबर है जैसे हमारे ग्जामपल में त है ठीक है यह ओलडी थ्री डिजिट वारे तो अब इस एरे पर लिस्टी पर भी निश्टर सब्सक्राइब करना है मतलब राइट साइड राइट साइड से हां ठीक है तो इसमें 0 वाला देखें के सबसे पहले प्र शीट निश्ट जो को हां पन लिक देगे वेन वाला इसको बाद में लिखेंगे तो यह जो फस्स बाद योगा डिजट के बाद जो हना सॉर्टिंग होई अब सेकंड डिजट प्लाई होगा यह सारा प्रॉसस तो तो सेकंड डीजिट के बाद यह आए आज या जाएगी फिर फिर दिजिट पर दुबारा से अप्लाई होगी कांटिंग सॉट तो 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 इसने बेसिकली डीजिट पर हम हर डीजिट पर यह दरादा कंटिंग सॉट कॉल कर रहे हैं ठीक है तो इसके सिर्फ दोई स्ट्राप में पहले स्ट्राप में हम नेगा करना है अगर तो नमबर थ्री डीजिट नहीं है सारे तो उनको पहले साथ से पहले थ्री डीजिट नमबर बनाना कि उसके बाद कि 1 च्द बीचरब सब्सक्राइब करनी है कितनी दिदिधि कितने आपके डिए मैक्सिम डिचित कितने नंबर क्या उतनी सफार आपने कॉल करनी है ठीक है तो सकी कंब्लक्सृटीं भी यथा हम देखते हैं कउंठिक आपनेक नीक्ली देखें कोषाब d से multiply करते हैं कि n प्लस k को तो यह आपका big go of d multiply by n प्लस k आ जाएगी complexity radic sort की तो d को अगर constant हम consider करें और n is equal to k अगर हो हमार पास तो इसका time उसी तरह से linear time में हम निकाल सकते हैं big go of n की form में ठीक है तो यह भी एक हमार पास linear time sorting algorithm है ठीक है तो उसके इलावा third sorting algorithm भी है bucket sort वह भी linear time पर चलता है उसकी मैंने आपको assignment दी है वह भी आपने देखनी है लमस पर मैंने upload की है तो वह भी linear time sorting algorithm है और यह दो question है यह आप की practice के लिए मैंने लिखे हैं तो यह आपने गर में इसको practice करना है एक counting साथ से related है दूसरा रेडिक साथ से related है दोनों में आपने simply क्या करना है अरे दी हुई है आपने इनको dry run करना बेसिकली अपरेशन अलस्टेट अपरेशन का मतलब है कि आपने जैसे मैंने slide के अंदर बताया पीछे ठीक है तो इनको आपने sort करना है तो इनको आपने sort करना है अब इसमें सारे डिजाट हमारे पास तीन डिजाट के आपने इनको तीन दफाओ करना पहले तो प्रैक्टिस करनी है इनकी ठीक है तो फिर भी अगर कोई प्राब्लम होती है कोई किंफिजन होती है तो आप क्वेशन वगारा कर सकते हो इमेल वगारा पर ठीक है ओके अलहाफिज